तो नई सोच नई दिशा में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम डिस्कस करेंगे TGT Non Medical Commission जो कि 2019 में करवाया गया था, उसका जीके पार्ट वन आपसे डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरी देखें, कुल प्रश्न हो गए बीस। तो किसी भी पर्सन को अगर इस वीडियो का ऑनलाइन टेस्ट देना होगा तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उसके ऊपर आप क्लिक करके भी इस वीडियो का ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं। ये जितने भी क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो प्लीज़ वीडियो को पूरी देखें, स्किप ना करें। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा पहला क्वेश्चन, वुड डिस्पैच के अनुसार शिक्षा का माध्यम होना चाहिए। तो देखते हैं आप कितनी तैयारी कर रहे हैं आने वाले एग्जाम की। तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। वुड डिस्पैच के अनुसार शिक्षा का माध्यम होना चाहिए। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा अंग्रेजी व देसी भाषा के अनुसार जो वुड डिस्पैच के माध्यम कौन सा होना चाहिए, अंग्रेजी व देसी भाषा। तो इसे भी आप याद रखें, ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं हमीरपुर पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा अर्थव्यवस्था की प्रकृति क्या थी? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं आप कितनी तैयारी कर रहे हैं आने वाले एग्जाम के लिए। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं, हड़प्पा अर्थव्यवस्था की प्रकृति क्या थी? तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे, जल्दी से इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा पूंजीवादी, जो हड़प्पा अर्थव्यवस्था की प्रकृति थी। इसे भी आप याद रखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय दर्शन का प्राचीनतम मत कौन सा है? तो क्वेश्चन को ध्यान से देखें, ऑप्शन को भी ध्यान से देखें। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आने वाले टीजीटी कमीशन और अन्य हिमाचल एग्जाम के लिए। तो वीडियो को पूरी देखें, स्किप ना करें। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा सांख्य। भारतीय दर्शन का प्राचीनतम मत कौन सा है? सांख्य। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रकूट वंश की राजधानी कौन सी थी? देखते हैं आप कितनी तैयारी कर रहे हैं हिस्ट्री की आने वाले एग्जाम के लिए। प्लीज जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सो सबसे पहले इसका राइट आंसर बताता है। राष्ट्रकूट वंश की राजधानी कौन सी थी? यहां से पता चलेगा कि आप कितनी तैयारी कर रहे हैं आने वाले एग्जाम के लिए। राष्ट्रकूट वंश की राजधानी कौन सी थी? तो इसका राइट आंसर होगा मान्यखेट, जो कि राष्ट्रकूट वंश की राजधानी थी। अगर वर्तमान समय की इसकी बात करें तो इसकी जो राजधानी है वो मालखेड़ शोलापुर के निकट है। मालखेड़ शोलापुर के निकट है। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था? तो वो था दंती दुर्ग। इसे भी आप याद रखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सल्तनत शासक ने यह विचार दिया था कि राज्य जनता के स्वैच्छिक समर्थन पर आधारित होना चाहिए? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। प्लीज वीडियो को पूरी देखें, स्किप ना करें। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। किस सल्तनत शासक ने यह विचार दिया था कि राज्य जनता के स्वैच्छिक समर्थन पर आधारित होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर होगा जलालुद्दीन खिलजी।
ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन का केंद्र कहाँ था? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आपके टीजीटी कमीशन, आर्ट्स कमीशन और जितने भी आपके कमीशन है, non medical commission, LT commission, Shastri commission. तो ऐसे क्वेश्चन जरूर बनेंगे आपके आने वाले एग्जाम में। तो प्लीज़ वीडियो को पूरी देखें, स्किप ना करें। तो इसका राइट आंसर होगा पंढरपुर में जो महाराष्ट्र भक्ति आंदोलन का केंद्र है, इसे भी आप याद रखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश भारत में बंगाल में मुख्य रूप से मध्य वर्ग में कौन शामिल थे? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। ब्रिटिश भारत में बंगाल में मुख्य रूप से मध्य वर्ग में कौन शामिल थे? देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। तो इसका होगा जमींदार, जो ब्रिटिश भारत में बंगाल में मुख्य रूप से मध्य वर्ग में शामिल थे। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, मृत सागर किसका उदाहरण है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर आपको बताना है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो आज हम इसका पार्ट वन करेंगे और कल सेकंड पार्ट लेके आएंगे। तो प्लीज जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं, मृत सागर किसका उदाहरण है? तो इसका राइट आंसर होगा रिफ्ट घाटी, मृत सागर इसका उदाहरण है, इसे भी आप याद रखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी किस ताप पर प्राप्त आतपन का प्रतिशत कितना है? तो क्वेश्चन को ध्यान से देखें, ऑप्शन को भी ध्यान से देखें। पृथ्वी किस ताप पर प्राप्त आतपन का प्रतिशत है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा 51% जो पृथ्वी का प्राप्त आतपन प्रतिशत है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्च ज्वार को ये भी कहते हैं। तो देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। उच्च ज्वार को ये भी कहते हैं। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं, उच्च ज्वार को ये भी कहते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कमीशन में, हमीरपुर पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से। तो इसका राइट आंसर होगा बृहत ज्वार, बी ऑप्शन इसका राइट है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, ओजोन क्षरण का मुख्य कारण क्या है? तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, टेट में पूछा और कमीशन में पूछा जा चुका है। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं, ओजोन क्षरण का मुख्य कारण क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा chlorofluorocarbon, B option is right. ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, इलायची की पहाड़ियों को ये भी कहते हैं। देखते हैं सबसे पहले कौन इसका राइट आंसर बताता है। इलायची की पहाड़ियों को ये भी कहते हैं। तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है, जल्दी से इसका राइट आंसर आपको बताना है। इलायची की पहाड़ियों को ये भी कहते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा डी, पलानी पहाड़ियाँ। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून से किस माह में वर्षा होती है? तो सबसे ज़्यादा वर्षा किस मंथ में होती है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। इस ऑप्शन के अनुसार भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून से किस माह में वर्षा होती है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो मानसून से जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं, जियोग्राफी को अच्छे से पढ़ें आने वाले एग्जाम के लिए। तो इसका राइट आंसर होगा जून।
ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल मिट्टी किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। लाल मिट्टी किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है, जल्दी से इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो ये निम्न वर्षा है, वहाँ पे लाल मिट्टी अधिक पाई जाती है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से वृक्ष की मृदु दारू नहीं है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। निम्नलिखित में से कौन से वृक्ष की किस्म मृदु दारू नहीं है? तो टीजीटी कमीशन की तैयारी अच्छे से करें, ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो डीपली स्टडी करें। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करते रहें। तो इसका राइट आंसर होगा महागोनी, जो मृदु दारू की किस्म नहीं है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस नदी में बेतवा नदी मिलती है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। नदियों से जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं उसे आप आने वाले एग्जाम के लिए अच्छे से पढ़ें। ये रहा चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे, जल्दी से इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा यमुना, जो बेतवा की सहायक नदी है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, खंबात की खाड़ी निम्नलिखित में से किस से संबंध है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। खंबात की खाड़ी निम्नलिखित में से किस से संबंध है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा तेल व प्राकृतिक गैस। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, काला अजर रोग का वाहक कौन है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। जो काला अजर रोग है उसका वाहक कौन है? तो देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे, जल्दी से इसका राइट आंसर आपको बताना है। काला अजर रोग का वाहक कौन है? तो उसका सी ऑप्शन is right, मरुमक्षिका। इसे भी आप याद रखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी उड़ सक उड़ सकता है, नहीं उड़ सकता? क्वेश्चन को ध्यान से समझे, नहीं उड़ सकता। तो ये क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इस क्वेश्चन में हर स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। ऐसा कौन सा पक्षी है वो उड़ नहीं सकता? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो सी ऑप्शन is right, ईमू। तो इसे भी आप याद रखें आने वाले एग्जाम के लिए। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, कैलोरी के संदर्भ में सबसे अधिक वर्षा किस में पैदा होती है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। कैलोरी के संदर्भ में सबसे अधिक ऊर्जा किस में पैदा होती है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो सी ऑप्शन is right, वसा, जो कैलोरी के संदर्भ में सबसे अधिक ऊर्जा पैदा होती है। तो आज के लिए इतना ही। अगर मेरे द्वारा बनाई जा रही वीडियो आपको अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।